जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, यदि कोई व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति करना चाहता है, प्रगति करना चाहता है, वो हर स्तर के लिए होती है, चाहे सामाजिक स्तर हो, चाहे आर्थिक स्थिति हो, हर चीज़ में, किसी भी चीज़ में यदि व्यक्ति चाहता है कि प्रगति करे, इसका एक सीधा सा अर्थ यह निकलता है कि आप जिस स्थिति में हैं, अपने आप को उससे बेहतर स्थिति में ले जाना चाहते हैं, अपने आप को उससे बेहतर स्थिति में ले जाने के इच्छुक हैं। आप, आपकी जो कोई भी इस समय की स्थिति है उससे संतुष्ट नहीं है, उससे राजी नहीं है, उसमें खुश नहीं है, तो आपको आपकी स्थिति को यदि बेहतर बनाना है तो आपको सबसे पहले जो शनि महाराज हैं, जो कर्म फल दाता हैं, उनको अवश्य प्रसन्न करना चाहिए, क्योंकि वही आपके कर्मों का फल देते हैं और उसी के कारण व्यक्ति सुखी या दुखी होता है, किसी और के कारण नहीं। जो उसने पूर्व में कुछ कर्म ऐसे किए होते हैं या अपने साथ में जो प्रारब्ध लेकर के आया होता है, उसी का फल व्यक्ति भोग रहा होता है। एक दूसरा कि यदि उसे तुरंत सफलता चाहिए, आर्थिक स्थिति यदि उसको तुरंत सुधारनी है, भौतिक सुख सुविधाएं यदि उसे प्राप्त करनी है, तो उस पर शुक्र की भी कृपा अवश्य बरसनी चाहिए। माता लक्ष्मी की उस पर अवश्य ही कृपा होनी चाहिए। यदि माता लक्ष्मी की उस पर कृपा होती है तो शुक्र अपने आप ऐसे व्यक्ति पर प्रसन्न हो जाता है। तो आज के दिन में एक उपाय आपको बताने वाला हूं जिससे आप पर माता लक्ष्मी भी प्रसन्न होंगी, साथ ही साथ शनि देव की भी कृपा आप पर बरसेगी। तो दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, बताता हूँ वो उपाय कि जिससे आपकी आर्थिक स्थिति भी सुधरेगी, आपकी सामाजिक स्थिति भी सुधरेगी। आप इस समय जीवन में जो कोई भी अवस्था में अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं उससे बेहतर स्थिति में आप पहुंच जाएंगे। माता लक्ष्मी की इससे आप पर कृपा उतरेगी और शनि महाराज भी आप पर प्रसन्न होंगे। तो आपको करना क्या है, शुक्रवार की रात को, यानी आज की रात को या किसी भी शुक्रवार की रात को आपको क्या करना है, चावल डालकर आपको खीर बनानी है।
मिश्री डाल के दूध की आपको खीर बनानी है। इसमें आप इलायची अवश्य डालें। इस खीर का आप एक प्याले में आप अलग से इस खीर को निकाल दें और एक प्याले की खीर आप माता लक्ष्मी को अर्पित करें। ऐसा करने से माता लक्ष्मी आप पर प्रसन्न होंगी। और दूसरे प्याले में जिसमें आपने खीर निकाली है, उस खीर को आप पूरी रात खुला छोड़ दें। और अगले दिन सवेरे, शनिवार के दिन आप क्या करें कि ये जो खीर है, ये किसी काले कुत्ते को खिला दें आप। शनिवार के दिन सवेरे, सूर्योदय के पश्चात शनिवार के दिन आप इस खीर को किसी काले कुत्ते को खिला दें। ऐसा करने से आपने पूर्व में जो कोई भी ऐसे कर्म किए होंगे जिससे शनि महाराज आप पर रुष्ट होंगे और आप उनकी रुष्टता के वजह से जैसा भी जीवन व्यतीत कर रहे होंगे उससे आपको मुक्ति मिलेगी और आपके दिन अच्छे आने लग जाएंगे। तो क्या करना है आपको, शुक्रवार को आपको खीर बनानी है, दूध चावल मिश्री डालकर, और उसमें इलायची आप अवश्य डालें। दो प्यालों में खीर निकालें, एक को माता लक्ष्मी का भोग लगाएं और उसके बाद में प्रसाद में वितरित कर दें, खुद भी ले लें, पूरा परिवार उसको ले ले, ठीक है। और एक प्याले में जिसमें आपने खीर अलग से निकाल करके रखी है, इसको आप क्या करें कि शनिवार के दिन सवेरे किसी काले कुत्ते को आप खिला दें। इससे आप पर आपके शुक्र भी मजबूत होंगे, माता लक्ष्मी भी आप पर प्रसन्न होगी और शनि महाराज की भी आप पर कृपा दृष्टि उतरेगी। और एक चीज़ का अवश्य ध्यान रखें, कभी भी किसी बुजुर्ग को परेशान न करें। कोई भी बुजुर्ग यदि आपको दिखता है तो उसकी सहायता करें। कोई दीन दुखी दिख जाता है तो उसको खाना खिला दें या दो पाँच दस रुपए उसको दे दें, उसकी मदद करें, ये नियम बना लें। और जो ये मैंने उपाय बताया है इसको सात शुक्रवार तक करें। हर शुक्रवार को आप शाम के समय पर खीर बना लें, माता लक्ष्मी का भोग लगाएं और जो दूसरा हिस्सा है उसको अगले दिन सवेरे आप कुत्ते को, काले कुत्ते को आप खिला दें। आप देखेंगे कि आपके जीवन में एक नई लहर आ जाएगी, एक नया परिवर्तन आ जाएगा, आपके जीवन में एक नए सवेरे का उदय हो जाएगा। जो कुछ इसके पहले का जीवन था, जब आप सात शनिवार के बाद देखेंगे तो आप अपने आप को एकदम अलग, एकदम भिन्न व्यक्ति महसूस करेंगे। आपके आसपास के लोगों को आपका, आपको देखने का नज़रिया बदल चुका होगा, आपकी स्थिति बदल चुकी होगी, ठीक है। तो यदि आप इस समय की स्थिति से संतुष्ट नहीं हैं, अपने आप को बेहतर बनाना चाहते हैं, अपनी स्थिति को सुधारना चाहते हैं, अपने दुखी जीवन को पीछे छोड़ देना चाहते हैं, तो सात शुक्रवार ये उपाय करें। शुक्रवार के दिन आप खीर बना लें, दूध, चावल, मिश्री, इलायची डाल करके एक का माता लक्ष्मी को भोग लगाएं और दूसरे का अगले दिन सवेरे काले कुत्ते को आप दे दें। इससे माता लक्ष्मी प्रसन्न होंगी, शुक्र मजबूत होंगे और शनि महाराज की आप पर कृपा दृष्टि हमेशा बनी रहेगी। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए।